A very warm welcome to all of you. आप सभी का स्वागत है Micky min में। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम MLIS start करने जा रहे हैं, जिसमें आप लोगों को पूरा MLIS के जितनी भी डिटेल है उस वो सारी डिटेल, क्या benifit है, क्या आपको करने से क्या-क्या रास्ते हैं आपके लिए library science में वो खुल जाएंगे। तो बहुत सारी बातें हैं जो कि मैं मास्टर ऑफ लाइब्रेरी से आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, जिससे कि आप सभी को library science का कोई भी डाउट हो वो सारा डाउट हम लोग इस वीडियो में क्लियर करेंगे। और हालांकि हम लोगों ने BLIS भी कंप्लीट करवा रखा है, जो कि आपके MCQ format में भी है और प्लस थ्योरी फॉर्मेट में भी है। तो अगर आपने वो सारे वीडियोस नहीं देखे, अगर आप BLIS के स्टूडेंट हैं तो आप जाके वो सारे वीडियोस भी देख सकते हैं। और आज से हमारा MLIS का जो क्लास है वो स्टार्ट होने वाला है। तो प्रति एक दिन आप लोगों को MLIS का एक लेक्चर ज़रूर देखने को मिलेगा, जिसमें यूनिट वाइज पूरा हम डिटेल में कवर कराएंगे। तो इस वीडियो में आप सभी को पूरा जो प्रोग्राम गाइड है, Master's Degree जो कि प्रोग्राम है library and information science में, उसका कंप्लीट मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आपको आ, मास्टर जो है वो क्यों करना चाहिए और करके आपको क्या फ़ायदा होगा, और मास्टर से आपके लिए और क्या-क्या रास्ते हैं जॉब के, वो सारे खुल जाते हैं, वो भी मैं बताऊंगा। और क्या इससे आ, इसके अंदर क्या-क्या पढ़ना होता है, ये सारी बातें मैं इसमें करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये मैं आपका ignou से लेके आया हूँ। ये मतलब ये जो प्रोस्पेक्टस है ये ignou के थ्रू लेके आए हैं, बट ये वाला जो चीज़ें हैं ये किसी भी university में फ़िट होती है। तो हाला हालांकि हम ignou को सिलेबस फॉलो करते हैं, बट आप आ, किसी भी university का सिलेबस देखें तो मास्टर और बैचलर या कोई भी सिलेबस हो तो library science की जो सिलेबस होती है ऑलमोस्ट सेम होता है, क्योंकि जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का जो सिलेबस होता है वो भी सेम होता है। तो आप या तो DU को उठा के देख ले, किसी भी university का उठा के देख ले, जो बेसिक सिलेबस होता है वो सेम होता है और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आपको यही सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जो मास्टर प्रोग्राम। चलिए पहले मैं आपको कुछ बता देता हूँ कि आपको जिन्होंने B A B L I S कर लिया है उनके लिए है ये वीडियो, और जो कर रहे हैं उनके लिए भी वीडियो है। हालांकि सबके लिए ही है, क्योंकि आप लोगों को पता चल जाएगा कि अगर हम लोग BLIS कर लेंगे तो हमें आगे फर्दर क्या करना पड़ेगा। तो आप लोगों को एक जनरल सा ओवरव्यू देने के लिए ये वीडियो हमने शूट किया है। तो देखिए, BLIS आपने कंप्लीट कर लिया, वेल एंड गुड, और जो कर रहे हैं उनके लिए भी है, और जो जिन्होंने अभी सोच रहे हैं कि BLIS करने के बाद हम MLIS करेंगे, तो आप सब ये लेक्चर ज़रूर देखें। और लेक्चर थोड़ा लंबा होगा क्योंकि हम बहुत सारी बातें करने वाले हैं इस वीडियो में। तो देखिए, MLIS जो है वो BLIS के बाद होता है। BLIS करके अगर आप लोग सोच रहे होंगे कि हमें जॉब मिल जाएगा तो आप लोग बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं। मैं आपको बता दूँ, BLIS के बेसिस पे कंपटीशन आपको काफ़ी फेस करना पड़ता है। वन ऑफ द रीज़न मैं आपको MLIS के लिए रिकमेंड करूँगा। और मोस्ट ऑफ द फॉर्म जो भी आप निकाल के देख लें तो उसमें ज़्यादातर फॉर्म में आपको BLIS plus MLIS मांगता है। ये तो एक क्राइटेरिया हुआ जिसमें आपको BLIS, MLIS ये सारी चीज़ें आपको प्रोफेशनल कोर्स मांगता है। उसके अलावा आपको क्या-क्या चीज़ें ज़रूरत पड़ती हैं, जैसे कि मैंने एक o level और एक PGDCA और एक मैंने ट्रिपल सी ए सारी वीडियो मैंने बना रखा है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो वो भी देख ले कि ये कंप्यूटर कोर्स भी आपको मांगा जाता है। एक साल का कंप्यूटर कोर्स जिसमें o level आ जाता है, आपका PGDCA आ जाता है। और अगर हम केंद्रीय विद्यालय की बात करें तो उसमें ट्रिपल सी भी मांगते हैं। तो ट्रिपल सी के बारे में भी पूरा बता रखा है कि कैसे आप लोग nilet से ट्रिपल सी o level भी कर सकते हैं nilet से, और PGDCA कहाँ से कर सकते हैं, उससे रिलेटेड भी वीडियो बना रखा है। अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे लिंक दे रखा है, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो ये हुई बात हमारा कंप्यूटर से रिलेटेड कि उसका डिप्लोमा मांगते हैं, प्लस आपको पास अगर MLIS हुआ प्लस BLIS हुआ तो इससे क्या होगा, आपके पास बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ आ जाएंगे, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की आप सब में अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि पास आपको आपके पास BLIS भी है, MLIS भी है, PGDCA भी है। अगर कर लिया तो वेल एंड गुड, अगर आपने ट्रिपल सी निकाल रखा है तो बहुत अच्छी बात है। और प्लस उसके साथ आपको एक्सपीरियंस भी मांगते हैं, मतलब बहुत सारी जॉब में एक्सपीरियंस मांगा जाता है। तो देख ले आपको ये सारी चीज़ आपको कैसे मतलब करना है, तो इसके लिए आपको एक गाइडेंस की ज़रूरत है, जो कि हम कोशिश कर रहे हैं कि आप तक वो पहुंच सके, क्योंकि सही गाइडेंस से ही आप लोग आगे चीज़ों को मेंटेन करके चलेंगे अच्छे तरीके से। नहीं तो BLIS के बाद फिर आपको समझ में नहीं आएगा क्या कैसे करना है और आप बस जॉब के लिए वेट करते रह जाएंगे और फिर एज भी निकल जाएगा। तो इसीलिए बोल रहे हैं कि अगर आपने BLIS कर रखा है तो आप MLIS के लिए जल्द से जल्द अप्लाई कर दें। और अगर आप MLIS के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए तो बहुत अच्छी बात है, आप PGDCA और ट्रिपल सी जैसे कोर्सेज़ के भी अप्लाई करें और कहीं से इंटर्नशिप होता है तो उसके लिए भी ट्राई करें। हालांकि हमने इंटर्नशिप के ऊपर भी वीडियो बना रखे हैं, अगर आपने वो भी नहीं देखे तो ऊपर आई बटन पे उसके भी लिंक दिया हुआ है, आप उसको भी देख सकते हैं। तो इस वीडियो में ये तो बात हुई हमारा कि जॉब करियर से रिलेटेड आपको MLIS कैसे हेल्प करेगा। उसके अलावा अगर आपने मास्टर के लिए अप्लाई किया, master of library and information science के लिए, तो आप नेट के लिए भी क्वालिफाई हो सकते हैं, कि नेट के लिए भी एलिजिबल हो सकते हैं कि आप net GRF भी निकाल सकते हैं। तो वन ऑफ द डिग्री आपके जो ऐड हो जाएगा आपके जो qualification में, वो net GRF, जिससे बहुत ही अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा जब आप इंटरव्यू दे रहे होंगे कि आपने net GRF qualify कर रखा है, आपका इसमें library science में। तो हम आप लोगों के लिए एक net GRF का जो सिलेबस है बी library science का, वो भी पूरा लेके आएंगे। सेपरेट वीडियो रहेगा जिसमें पूरा net grf का सिलेबस क्या है और क्या-क्या चीज़ें आती हैं वो मैं आपको बताऊंगा, और कैसे पढ़ाई करना है पूरा स्ट्रेटेजी के साथ वो वीडियो हम लेके आएंगे, तो उसको भी आप ज़रूर देखना। तो ये सारी बात रहेगी। आपको MLIS से देखिए benifit कितना सारा चीज़ें मिल रहा है। अब MLIS का करेंगे तो आपको बहुत सारे डाउट भी रहेगा कि MLIS के क्या-क्या सिलेबस होता है, कैसे क्या पढ़ना है। हालांकि तो आपने BLIS कर रखा होगा तो आपको बहुत सारी क्लैरिटी हो गई होगी, बट फिर भी अगर आप सोच रहे हैं BLIS करने वाले तो आपके लिए भी ये मतलब एक मैं ये वीडियो वो उन बच्चों के लिए भी माइंड में रख के बना रहा हूँ जो कि अभी CLIS के लिए सोच रहे होंगे या फिर BLIS के लिए सोच रहे होंगे, तो उनके लिए भी सोच के बना रहे हैं कि उनको कुछ भी नहीं पता है library science होती क्या है, तो इसीलिए ये वाला वीडियो सबके लिए ही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जो कि हमारा मास्टर कोर्स है। तो इसमें आपको आ, क्या-क्या पढ़ना होगा, कैसे क्या है, तो ये सारी बातें इस इसमें करेंगे। देखिए ये वाला आ, हमने प्रोस्पेक्टस क्यों लिया है, क्योंकि ये जो है ये ऑथेंटिक सोर्स है, मतलब कि हम चाहते तो इसमें से कुछ कुछ पॉइंट लेके या कहीं से भी कुछ पॉइंट लेके आपको जो कि मेन पॉइंट है वही बता देते, but for the for your authentication कि आप लोगों को ऐसा ना लगे कि हाँ पता नहीं सर कहाँ से बता रहे हैं, तो आपके लिए ऑथेंटिकेटेड डेटा ये प्रोस्पेक्टस से और अलावा कुछ नहीं हो सकता, जो कि गाइड है, प्रोग्राम गाइड है। ये वाला जो पीडीएफ है आपको आ, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में और प्लस हमारा टेलीग्राम जो चैनल है उस पर भी आपको मिल जाएगा। अगर आपने हमारा व्हाट्सएप और टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो उसको भी ज्वाइन कर ले, लिंक जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो देखिए ignou के बारे में तो आपने सबने सुना सुना होगा, और अगर आपने नहीं सुना होगा तो उसके बारे में आप पढ़ सकते हैं, ऐसा कुछ खास है नहीं। ignou ignou का फुल फॉर्म होता है Indira Gandhi national open university, और ये इस्टेब्लिश हुआ था नाइनटीन एटी फाइव में। तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, आ, ये सब एक बार आप लोग देख लें। फिर मास्टर जो डिग्री है इसके आ, ये सब ये सारी चीज़ें जो हैं ये UGC के अंडर आती है, मतलब University Grants Commission जो है वो इन सब चीज़ों को मतलब जितनी भी university यूनिवर्सिटीज़ वगैरह से डील करती है उनको हैंडल करता है। तो इसके अंदर बात करें तो यहाँ पे देखें द रिवाइज प्रोग्राम, यहाँ पे the revise programme comprise nine course. यहाँ पे नाइन कोर्स आपको पढ़ने पड़ेंगे, जैसे कि आपने BLIS में पढ़ा था। Nine course out of which उसमें से क्या सेवन जो है वो आपके कोर कोर्स हैं, और जो सिक्स कोर्स जो बाकी के एक जो रहेगा, जो नाइन कोर्स में आठ कोर्स जो रहेगा वो थ्योरी का रहेगा, और एक जो रहेगा वो आपका प्रोजेक्ट वर्क का रहेगा। उसके अलावा देखिए यहाँ प्रोजेक्ट वर्क में क्या होगा, प्रोजेक्ट वर्क में होगा और दो इलेक्टिव सब्जेक्ट रहेंगे जो कि आपके सेवन प्लस टू मतलब कि सात आठ और नौ जो दो रहेगा वो आपको इलेक्टिव सब्जेक्ट में से सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो वो मैं आपको आपको आगे बताऊंगा। ये सब यहाँ से एक बार बस मैंने आपको ओवरव्यू दिया है।
तो ये हो गया आपका। अब यहाँ पे देखें इसके बारे में जो कि मैंने अभी आपको बताया था कि जो आपके सेवन कोर्स रहेंगे वो आपके कोर कोर्स रहेंगे और दो जो कोर्स रहेगा वो इलेक्टिव कोर्स रहेगा, जो जो कि आपको छः छः इलेक्टिव कोर्स में से आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो देखिए कोर कोर्स कौन से हैं आपके, M L I one zero one, M L I one zero two, one zero one, M L I I one zero one, M L I I one zero two and M L I I one zero three and one zero four, ऐसे करके वन, और ये आपका प्रोजेक्ट वर्क है जो कि M L I P zero zero two है। तो ये पूरा आपका कोर कोर्स है जिसमें ये आप लोग एक बार देख लें। और अगर आप वैसे तो आपको ये स्क्रीनशॉट लेने की ज़रूरत नहीं है, बट क्योंकि हम लोग ये पीडीएफ डालेंगे ही, बट फिर भी अगर आप चाहते हैं तो नोट बना सकते हैं देख के यहाँ से। फिर इलेक्टिव में से आपको इन इन छः में से आपको सेलेक्ट करना होगा, जिसमें आपका देखिए पहला है M L I E one zero one presentation and conservation of library material, M L I M L I E one zero two ऐसे करके M L I E one zero six तक है, जिसमें लास्ट है आपका public library system and services. तो इनमें से आपको जो अच्छा लगे आप उसमें से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें मैं आपको कोई चॉइस नहीं दूंगा क्योंकि आपके ऊपर पूरा निर्भर है कि आपको जो अच्छा लगे वो कर सकते हैं, मतलब सेलेक्ट कर सकते हैं। जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन में आएगा आपको इलेक्टिव सब्जेक्ट में से दो सेलेक्ट करने के लिए, तो आप यहाँ से जो भी चाहें आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। आप, आपका जो कोर है वो तो रहेगा ही, उसके अलावा इनमें से दो आपको सेलेक्ट करना होगा। तो ये रह गया आपका पूरा सिलेबस क्या है। तो यहाँ पे देखिए अब स्टडी एंड टेक्नोलॉजी जो टीचिंग मेथडोलॉजी की बात करें तो यहाँ पे जो कोर्स है उसको प्रोग्राम वाइज, मतलब आपका प्रोग्राम क्या है, master master of library and information science course जो है आपका MLIS जो library science का कोर्स है, फिर ब्लॉक वाइज को डिवाइड कर रखा है, फिर जो भी जो ब्लॉक है उनको यूनिट वाइज डिवाइड कर रखा है। तो ऐसे करके आपको इन पूरा पूरे में बात करें, पूरा जो MLIS का है उसमें थर्टी फोर ब्लॉक्स हैं सारे, सबकी अगर हम कैलकुलेट करके बात करें तो ये पूरा इसमें एक बार आप लोग देख लें। तो इसमें ऐसे ये पूरा यूनिट ऑब्जेक्टिव इंट्रोडक्शन ऐसे करके पूरा आपको अंदर जब आप पढ़ने लगेंगे तो पूरा चैप्टर वाइज ऐसे देखने को मिलेगा। लास्ट में रेफरेंस एंड फर्दर रीडिंग वगैरह भी दिया होगा। तो ये सब तो उसकी बात हो गई। अब स्टडी सेंटर जो जैसे कि आप लोगों ने BLIS किया था तो आपको आपको एक स्टडी सेंटर अलॉट किया गया था जहाँ पे आपने क्लासेस लिया था, और एक रीजनल सेंटर जहाँ से आपको बुक मटेरियल वगैरह लिया होगा, और अगर वहाँ से नहीं लिया तो आपने ignou हेड ऑफिस से लिया होगा, या फिर अगर आप किसी भी university से कर रहे हैं तो आपका उसका जो भी रूल एंड रेगुलेशन होगा उसके अकॉर्डिंग आपने बुक एंड बुक लिया होगा, या फिर अपना स्टडी कहाँ से किया होगा वो उन्होंने अलॉट किया होगा। तो ये सारी बात हो गई हमारी स्टडी सेंटर की।
तो उसके अलावा यहाँ पे आ, देखें तो एग्ज़ाम एग्ज़ामिनेशन एंड इवेल्युएशन की बात करें तो यहाँ पे जो रहेगा आपका MLIS का जो रहेगा इसमें कॉन्टीन्यूस इवेल्युएशन आपका थर्टी परसेंट का होगा और टर्म एंड इवेल्युएशन आपका सेवेंटी परसेंट का होगा। मतलब कि जो थर्टी परसेंट होगा आपका आपका प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट हो जाएगा, आपका असाइनमेंट हो जाएगा, आपके मार्क्स वगैरह उसमें से ऐड होंगे और आपके जो भी प्रैक्टिकल होंगे उन, उनको भी वहाँ पे ऐड किया जाएगा। और जो बाकी सेवेंटी परसेंट रहेगा वो आपको लास्ट में जब आप एग्ज़ाम देंगे तो उसमें से आपका होगा। तो देखिए यहाँ पे डिवीज़न कैसे किया होगा, तो ये भी बहुत आसान है। आपने हालांकि BLIS किया है तभी आप MLIS कर रहे हैं, तो इसमें भी जो सिक्सटी परसेंट के सिक्सटी से ज़्यादा होते हैं उनके फर्स्ट डिवीज़न मिलते हैं, फिफ्टी वाले सेकंड होते हैं और जो फोर्टी वाले होते हैं वो थर्ड वाले होते हैं। तो ये पूरा हो गया हमारा। अब देखिए यहाँ का इसका जो फ़ीस होता है, the admission fee for MLIS program is eight thousand. यहाँ पे एट थाउजेंड लिखा हुआ है, पर यहाँ पे आपको पूरा अभी जो है फ़ीस बढ़ गया है और आपका पूरा टोटल जो हो जाएगा ग्यारह हज़ार रुपये लगेंगे। तो देख लें आपके पास कैसे मतलब जो भी बजट वगैरह है तो आप कर सकते हैं। वैसे तो मैं आपको बोलूँगा इसको करें ही, क्योंकि इससे आपके बहुत सारे रास्ते खुल जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट यूज़फुल एड्रेस दिए हुए हैं, जो कि अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो इन एड्रेस पे किसी पे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चाहे तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाकी हम लोग ये पीडीएफ तो डालेंगे ही, आप वहाँ से इसको ले सकते हैं। उसके अलावा देखिए अब जितने भी हमने को जो आपको M L I zero one zero one जो था information communication and society, ऐसे करके हमने पूरा नौ सब्जेक्ट बताया था, फिर इलेक्टिक इलेक्टिक सब्जेक्ट भी बताया था। तो उसका यहाँ पे पूरा डिटेल में ब्लॉक वाइज और यूनिट वाइज डिवाइड करके बता रखा है। तो एक मैं ब्लॉक आपको बता दूंगा कि कैसे इन्होंने डिवाइड किया है। एक मतलब जैसे कि एम एल आई वन जो है उसको बताऊंगा। तो जैसे कि ब्लॉक वन में देखिए information nature property and scope, तो unit one two three and four इसमें चार यूनिट डिवाइड कर रखा है। फिर दूसरा है information जनरेशन एंड कम्युनिकेशन, इसमें भी चार यूनिट है तो टोटल आठ हो गए। फिर यूनिट थ्री में information society, इसमें आपको पाँच यूनिट मिलेगा तो यहाँ पे आपके तेरह यूनिट हो गए। देखिए आपने अगर BLIS पढ़ा होगा तो उसमें आपने information society and knowledge society दोनों ही पढ़ा होगा, तो वो सारे आपको एक ही चैप्टर में देखने को मिले थे। बट यहाँ पे एक पूरा इसका अलग-अलग ब्लॉक बना रखा है। तो जो आपने BLIS में पढ़ा है उसी का यहाँ पे डिटेल में थोड़ा हटके थोड़ा डिटेल में चीज़ें मतलब इंट्रोड्यूस कराया गया है। तो वही है बी आपका MLIS। तो कुछ भी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा डिटेल चला जाता है MLIS और थोड़ा प्रोजेक्ट वर्क वगैरह भी आ जाता है।
तो ये सारी चीज़ अगर आपने BLIS करा होगा ढंग से तो आपको MLIS में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, ये मैं आपको लिख के दे सकता हूँ। तो ये देखिए आपको पूरा एक चैप्टर बना रखा है information society and knowledge society करके, तो ऐसे करके पूरा है। और ऐसे ही ये सारा आपको जितने भी ब्लॉक हैं, जितने भी जो बुकें हैं, उन सबको डिवाइड कर रखा है। तो एक बार आप चाहें तो इसको देख सकते हैं। बाकी ऐसा ही है, जब ये पीडीएफ मिलेगा तो आप एक बार इसको देख लेना। बाकी मैं पूरा बैठ के बताने लग जाऊंगा तो काफ़ी टाइम चला जाएगा। तो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं मैं वो आपको बता दिया मैंने यहाँ पे। फिर यहाँ पे list of some useful program for MLI student, तो यहाँ पे जैसे digital library, content development in digital library, library and information network हो गया, नेशनल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया। तो ये कुछ प्रोग्राम है जो कि यूज़फुल वीडियो है program for MLI student के लिए, तो आप चाहें तो इन सब चीज़ों को भी देख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे guidance for MLIS seminar session, इसको इसको करने की ज़रूरत नहीं है। आ, इसके लिए कुछ सेमिनार भी मतलब वो लोग ऑर्गेनाइज़ करते हैं। अगर आपने MLIS के BLIS के क्लासेस लिए होंगे तो उसमें कुछ सेमिनार उन्होंने कराया था, तो ऐसे ही सेम यहाँ पे भी होता है, तो कुछ खास नहीं है, आप लोग इसको स्किप कर सकते हैं। सेमिनार सेशन का यहाँ पे पूरा उन्होंने बता रखा है कि टॉपिक वन में एक आ रही है पूरा, मतलब ऐसे कुछ खास नहीं है, आप इसको स्किप कर सकते हैं। बाकी इसमें और कुछ है नहीं, मैंने जो आपको बताया वही आपके लिए पूरा जो था वो कंप्लीट MLIS का इन्फॉर्मेशन था, जिसमें आपको मैंने पूरा बताया कि MLIS करके आपको क्या benifit होगा, MLIS से क्या-क्या रास्ते, क्या-क्या जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए जनरेट हो जाती हैं लाइफ में, और MLIS का पूरा सिलेबस क्या है, MLIS करने के बाद आप लोग net grf के लिए क्वालिफाई हो सकते हैं। तो ये सारी बातें हमने ये वीडियो में किया है। तो I hope आप लोगों को सारी बातें समझ में आ गई होंगी। बट फिर भी अगर कोई भी एक परसेंट भी डाउट हो आपको रिलेटेड टू MLIS, तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। हम आप लोगों का हर मुमकिन जो सवाल है उसका जवाब देने का पूरा प्रयास करेंगे। तो आशा करते हैं आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं हो रही होगी। और अगर आप लोग BLIS कर चुके हैं तो आप MLIS के लिए अगर कर चुके हैं, आपका रिज़ल्ट आ चुका है तो आप भरें। और जो बच्चे अभी उन्होंने एग्ज़ाम दिया है तो उनको मैं रिकमेंड करूँगा कि आप लोग भी MLIS के लिए ज़रूर अप्लाई करें। तो ये सारा था आपका आज के वीडियो में। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।